नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे एक हेल्दी पर्सन अपनी किडनी को प्रोटेक्ट कर सकता है kidney failure से। क्योंकि आसपास अपने घर के आसपास रिश्तेदारों में हम बहुत सारे ऐसे लोगों को देखते हैं जिनकी किडनी खराब हो रही है और मुझे भी लगता है कि किडनी के पेशेंट बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। तो आज इस वीडियो को बनाने के पीछे कारण यही है कि हम अपनी किडनी को बचा सके। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले kidney failure के कारणों से, क्योंकि अगर हम कारण को कंट्रोल में कर लेंगे तो मुझे लगता है कि उससे बेटर तरीका कुछ भी नहीं होता। अब kidney failure होने के जो अस्सी परसेंट कारण है ना, अस्सी परसेंट, उसमें चालीस परसेंट है ब्लड प्रेशर और चालीस परसेंट है डायबिटीज। अगर हम हमारा समाज अपने आप को बचाना चाहता है kidney failure से, तो बस इन दो बीमारियों से हमें दूर रहना है। क्योंकि अगर बी पी नहीं होगा, शुगर की दिक्कत नहीं होगी, तो किसी की किडनी अपने आप खराब नहीं हो सकती। अब बी पी और शुगर के बढ़ने के पीछे बहुत सारे कारण होते हैं। कभी कभी वो स्ट्रेस होता है, कभी वो फैमिली का स्ट्रेस है, कभी वो you know work का स्ट्रेस है, बट वो स्ट्रेस है। कभी कभी हम रात को बहुत ज्यादा जागते रहते हैं। तो किसी भी कारण से अगर आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल वैल्यू से ऊपर जा रहा है तो आपको उसे कंट्रोल करने की जरूरत है। और सबसे बड़ी गलती हम क्या देखते हैं कि पेशेंट कहते हैं कि पिछले दस सालों से मैं बी पी की दवाई खा रहा हूं, मेरी किडनी फिर क्यों खराब हो गई। अगर आप बी पी की मेडिसिन लेते हो, शुगर की मेडिसिन लेते हो, बस ले लेते हो और बी पी चेक नहीं करते, ये कंफर्म नहीं करते कि बी पी आपका मेडिसिन लेने के बाद कंट्रोल में आ रहा है या नहीं आ रहा, ये सबसे बड़ी गलतियों में से एक होता है। अगर आप मेडिसिन ले रहे हो तो मेडिसिन लेने से पहले अपना ब्लड प्रेशर जरूर चेक करो। अगर बी पी आपका मेडिसिन लेने से पहले, सुबह उठते ही मेडिसिन लेने से पहले ही हाई आ रहा है, इसका मतलब है कि बी पी आपका रात को बढ़ा रहता है। आप खुद इमेजिन करने की कोशिश करो कि दिन में आपने मेडिसिन से कंट्रोल कर लिया, बट रात को जो आप आठ दस घंटे सोते हो उस टाइम में अगर बी पी आपका हाई रहता है तो कोई सिम्टम आपको पता लगेगा? कुछ नहीं पता लगेगा, ना हेडेक होगा ना परेशानी होगी, बट बी पी आपका हाई बना हुआ है। अब रात को जब आपका बी पी हाई होता है तो उस बी पी हाई की वजह से रात को ही, सिर्फ रात को ही आपकी किडनी को नुकसान होता है। अब साल में दिन होते हैं तीन सौ पैंसठ दिन। अब तीन सौ पैंसठ दिन अगर किडनी को रात को नुकसान होगा तो उसके बाद कुछ ना कुछ रिजल्ट बनेगा। वो रिजल्ट क्या है? वो kidney failure ही है। तो बी पी और शुगर अगर हम मेडिसिन ले रहे हैं, जैसे मैंने पहले कहा, तो आपको बार बार चेक करने की जरूरत होती है, कंफर्म करने की जरूरत होती है कि बी पी कंट्रोल में रहता है या नहीं रहता। तो एक रूटीन बनाओ। आपने क्या करना है, आपने बी पी की मशीन, शुगर की मशीन घर में रखनी है। आपने एक्सक्यूज नहीं बनाना कि मशीन मेरे पास नहीं है, मैं जब डॉक्टर के पास जाऊंगा तो अब चेक करवा लूंगा, मेरी विजिट you know पंद्रह दिन के बाद है, महीने के बाद है, डॉक्टर ने तीन महीने बाद बुलाया। डॉक्टर ने तीन महीने बाद इसलिए बुलाया कि डॉक्टर को लगता है कि मेरा मेडिसिन दे दी है, काम बन गया है, बट जरूरी नहीं है आपकी बॉडी में वो चीज़ कंट्रोल में आ है। और अगर आपको लगता है कि आपकी मेडिसिन लेने के बाद आपका बी पी कंट्रोल में नहीं आ रहा और आपको लगता है कि आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत दोबारा से नहीं है, तो ये आपकी गलतियों में से एक है। आपको अपने बी पी को मैनेज करने के लिए चाहे नमक कम करना पड़े खाने के अंदर, चाहे आपको एक्सरसाइज अपनी बॉडी में ऐड करनी पड़े, लाइफस्टाइल बदलना पड़े, खाना बदलना पड़े, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आपको करना ही करना है हर कीमत पे। अगर आप इससे चूक जाओगे, आपकी परेशानी मैं लिख के देता हूं कि अगर किडनी फेल नहीं होगी तो कोई ना कोई और परेशानी होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो आपने बी पी चेक किया, बी पी नॉर्मल है, ओके, मेडिसिन सेट है, डन। अब आप क्या करोगे, हफ्ते में दो बार कम से कम अपना बी पी चेक करोगे, खासकर उस दिन जिस दिन आपकी छुट्टी होती है। हफ्ते में एक दिन छुट्टी सभी को मिलती है ना, तो उस दिन आपके पास बहुत सारा टाइम होता है। उस बहुत सारे टाइम में से थोड़ा सा टाइम अपने शरीर को भी देना जरूरी है। तो बी पी चेक करो दिन में तीन बार और उसको लिखते चले जाओ, क्योंकि अगर उसमें लेवल बढ़ रहे हैं तो आपको पता लगना शुरू हो जाएगा कि मुझे यहाँ पर एक्शन लेने की जरूरत है। तो ये आपने ध्यान रखना है। इसी तरह से हम डायबिटीज का भी ध्यान रखेंगे। अब जो डायबिटीज है उस किडनी को जो नुकसान पहुंचाती है वो है दो सौ प्लस के लेवल। अगर शुगर लेवल आपका दो सौ प्लस में जा रहा है तो किडनी को नुकसान पहुंचाएगा। तो हम क्या करते हैं, मैं पर्सनली क्या करता हूँ, मैं आपको ये बताता हूँ। मैं अपने पेशेंट्स को बोलता हूँ कि आपने अपना ब्लड शुगर लेवल एक सौ अस्सी से नीचे रखना है, क्योंकि एक सौ अस्सी से नीचे रखने पे ये किडनी का थ्रेशोल्ड होता है एक तरीके से। अगर आपकी शुगर लेवल एक सौ अस्सी को क्रॉस करती है कभी भी, खाने के बाद, खाली पेट, रैंडम, कभी भी, तो आपकी किडनी क्या करती है, वो शुगर के गेट्स खोल देती है और एक्स्ट्रा शुगर को बॉडी से बाहर यूरिन के रास्ते भेजना शुरू कर देती है, और इसी प्रोसेस में किडनी को नुकसान भी होता है। तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा नीचे दो सौ है ना थ्रेशोल्ड, हम एक सौ अस्सी पे मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। फास्टिंग पी पी रैंडम, कोई भी शुगर, किसी भी टाइप की शुगर एक सौ अस्सी को क्रॉस ना करे। अब एक सौ अस्सी इतना हाई लेवल है कि अगर आपका एक सौ अस्सी के आसपास भी बना रहेगा, एक सौ पचास भी बना रहेगा, तो आपकी रिपोर्टों में H B A one C ज्यादा आएगा, डॉक्टर कहेगा आपको डायबिटीज है, बिल्कुल है, मानता हूं, बट इस लेवल से ऊपर ही किडनी को नुकसान होगा, इससे नीचे नहीं होगा। इसी तरह से बी पी पे एक सौ बीस अस्सी नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है, तो नीचे वाला जो अस्सी है ना, नीचे वाला, उस पर ध्यान दो। आप लोग क्या करते हो, ऊपर वाले पे ध्यान देते हो कि ऊपर वाला मेरा एक सौ बीस आ रहा है, नीचे वाला मेरा नब्बे आ रहा है, मैं ठीक हूँ। आपने ऐसा नहीं करना, आपने नीचे वाले पे ध्यान देना है, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर पे ध्यान देना है कि नीचे वाला आपका सेवेंटी और अस्सी की रेंज में रहे अगर आप हेल्दी हैं तो। आपने नीचे वाले पे ध्यान देना है कि नीचे वाला जो आपका ब्लड प्रेशर है वो अस्सी पचासी को क्रॉस ना करें अगर आप हेल्दी हैं तो। अगर आप kidney failure के पेशेंट हैं तो यही जो लेवल्स हैं वो आपके लिए थोड़े से बदल जाते हैं, क्योंकि ये जो एक सौ बीस बाई अस्सी जो ब्लड प्रेशर हम सुनते हैं ये एवरेज ब्लड प्रेशर होता है नॉर्मल हेल्दी इंडिविजुअल्स का, यानी इसको अप्लाई करने के लिए आपको हेल्दी होना ज़रूरी है। बट अगर आपकी किडनी खराब हो रही है तो ये आपके लिए नॉर्मल लिमिट्स है? बिल्कुल नहीं। आपके लिए जो ब्लड प्रेशर है वो थोड़ा सा सब नॉर्मल रखा जाता है, यानी नॉर्मल रेंज से थोड़ा सा नीचे रखा जाता है। तो मैं अपने पेशेंट को क्या एडवाइस करता हूँ पर्सनली कि अपना ब्लड प्रेशर सेवेंटी एट्टी की रेंज में रखो, उसे एट्टी प्लस मत जाने दो। अगर वो एट्टी प्लस जा रहा है ना, तो मैंने आपको डॉक्टर्स दे रखी हो, फोन करो, बताओ उनको मेरा ब्लड प्रेशर ज्यादा जा रहा है, तो वो मेडिसिन को ऐड करवाएंगे और आपके ब्लड प्रेशर को थोड़ा सा नीचे लेकर आएंगे कि वो सेवेंटी एट्टी की रेंज में आराम से आ जाए। अगर हमने इन दो बीमारियों को कंट्रोल कर लिया ना तो एट्टी परसेंट तो आप ये मान के चलो कि किडनी की जो खराब होने के चांसेस हैं वो खत्म ही हो गए ना। अब बचते हैं जो बाकी ट्वेंटी परसेंट के अंदर, ट्वेंटी परसेंट के अंदर जो कारण बनते हैं वो बनते हैं I G A nephropathy, polycystic kidney, lupus nephritis. ये जो बीमारी है ना, ये बी पी शुगर पे डिपेंडेंट नहीं होती, ये ख़राब किस्मत से होने वाली बीमारी है। तो इसको आज हम इस वीडियो में कवर करना पसंद नहीं करेंगे, इसको हम किसी और दिन आराम से बैठ के डिस्कस करेंगे कि इन पे किस तरह से काम किया जाता है, किस तरह से इनसे बचा जा सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के साथ आप समझ गए होंगे कि अगर हम सिर्फ बी पी और शुगर को कंट्रोल में कर लेते हैं ना, तो अपनी किडनी को बहुत अच्छी तरीके से बहुत अच्छी तरीके से हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं kidney failure जैसी बड़ी बीमारी से। तो आपको जो गलतियां की हैं उन्हें सुधारो और जो गलतियां कर रहे हो उनको मत करो। तो मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आप समझ गए होंगे कि हम अपनी किडनी खराब होने के चांसेस को कितना कम कर सकते हैं अगर हम बी पी और शुगर को कंट्रोल कर लेते हो। फिर भी आपके माइंड में कोई डाउट हो कि क्रिएटिनिन को कैसे डाउन करना है, यूरिया को कैसे डाउन करना है, तो मैं अवेलेबल हूँ, मेरी पूरी टीम अवेलेबल है, उनसे आप बात कर सकते हैं, मुझसे भी आके मिल सकते हैं। अब इसी के साथ आपसे चलने की आज्ञा चाहूँगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।